नमस्कार, मैं निशांत कुमार, आप देख रहे हैं bihar news network. panchayat के विकास के मुद्दों पर फिर से हम लोग आ गए हैं एक और panchayat में। panchayat की बात करने के लिए, panchayat का विकास स्तर जानने के लिए मुखिया से इस वक्त हम मौजूद हैं बिहार के पटना जिले के पालीगंज प्रखंड के मधमा मखमिलपुर panchayat में। मधमा मखमिलपुर panchayat की मुखिया होती हैं आशा देवी जी और उनके कार्यवाहक होते हैं सत्येंद्र रजक जी। हमारी दाईं ओर जो बैठी हुई हैं इन्हीं का नाम आशा देवी है, मधमा मखमिलपुर के ये मुखिया हैं। और हमारी बाईं ओर जो बैठे हुए हैं इनका नाम सत्येंद्र रजक है। ये मुखिया जी के कार्यवाहक, एक तरह से मुखिया प्रतिनिधि इनको कह सकते हैं। मुखिया जी ने सारा कार्यभार इनको सौंप रखा है panchayat का। तो सबसे पहले आइए आपको मुखिया जी से मिलवाते हैं। पहले तो मुखिया जी आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
धन्यवाद।
धन्यवाद। कैसा चल रहा है panchayat में सब कुछ?
सही चल रहा है, सब अच्छा चल रहा है।
सब अच्छा चल रहा है। तो आइए रुक करते हैं कार्यवाहक जी की ओर, जानते हैं पूरी बात panchayat के विषय में। पहले तो सत्येंद्र जी आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
धन्यवाद सर।
हम्म, सबसे पहला सवाल हम ये जानना चाहेंगे, मुखिया जी ने सारा कार्यभार आपको सौंप रखा है कि panchayat का किस तरीके से विकास करना है, तो आप ही से जानेंगे हम और शुरुआत करेंगे नल जल योजना से। नल जल योजना की कैसी स्थिति है?
नल जल मेरा सर एक panchayat में मेरा चौदह वार्ड है।
हम्म
चौदह वार्ड में चौदह वार्ड ही नल जल की स्थिति एकदम सही है।
हम्म
सारे के सारे लोग चल रहे हैं, सारे नल पी एच हाँ पी एच डी के अंतर्गत आ गया है और सबको रिपेयरिंग हो चुका है।
टोटल पीएचडी के अंतर्गत आते हैं। हम्म
अपना स्तर से भी रिपेयरिंग किया है और पी एच डी भी रिपेयरिंग कर रहा है जो बजाती है।
नली गली की स्थिति कैसी है?
नली गली की स्थिति करीब सही से है सर।
हम्म
अब बिहार सरकार से और जो सरकार से जितना भी पैसा मिला उस पैसा को नली और गली में हम योजना सुचारू रूप से ढंग चालू किए।
हम्म अच्छा, जितना भी फंड आया सरकार की ओर से, बिहार सरकार केंद्र सरकार की ओर से, आपने सारा panchayat में लगा दिया?
जी। जी हाँ, लगा दिया सर।
हैं? लगा दिया। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अभी तक आपके panchayat में कितने लोगों को लाभ मिला?
प्रधानमंत्री आवास योजना में एक सौ छः महादलित का था, जो फर्स्ट में बाई इक्कीस बाईस का था, और उसमें लगता है कि चौरासी या पचासी
हम्म हम्म हम्म
जनरल का था सर।
हम्म
उसके बाद में मुख्यमंत्री से कुछ मिला दो चार पाँच, उसके बाद में अभी तक प्रधानमंत्री आवास योजना एक साल हो चुका, उसमें से अभी तक नहीं है।
हम्म हम्म आपके panchayat की स्कूलों की स्थिति कैसी है?
स्कूल की स्थिति सही है सर, सब सुचारू ढंग से चल रहा है, लेकिन वहाँ पर कुछ विद्यालय ऐसा है जहाँ प्रांगण में उसका अभी स्थिति जो क्या कहा गया है, अभी तक उसका जल जमाव रहता है बराबर, माटी मिट्टीकरण की भराई नहीं हो पा रही है, उतनी सरकार से पैसा नहीं मिल रही कि हाँ उसका उतना कर करके उसको मान कि मजबूती बना दे
हम्म उस तरीके का फंड नहीं है आपके panchayat में जो कि आप उसका निर्माण करवा सकें।
है सर। लेकिन देखिए अब उसका उतना फंड है, सरकार देना नहीं चाह रही है।
मतलब फंड है, सरकार देना नहीं चाह रही है। अच्छा।
जी, पंद्रहवीं से हम लोग सोच रहे हैं करवाने के लिए, तो पंद्रहवीं से उतना पैसा नहीं है, सिस्टम से पैसा नहीं मिल रहा है कि हम लोग उसको स्कूल के सुचारू रूप से कर सकें।
अच्छा, ये स्थिति बनी हुई है। उप स्वास्थ्य केंद्र है आपके panchayat में?
जी हाँ सर। हाँ सर, मधवा में है।
लेकिन वो उप स्वास्थ्य केंद्र है सर तो वो जर्जर स्थिति में है, वहाँ नाम के है।
केवल नाम का उप स्वास्थ्य केंद्र।
वहाँ पर डॉक्टर लोग भी है, नर्स भी है, ये और क्या बोलते हैं, आशा लोग भी जाती हैं, लेकिन हम लोग तो बराबर वहाँ जाते हैं।
हम्म।
अब रोड से करीबन चार फीट नीचा में है।
हम्म।
लिख कर के मैडम दिए हैं, डॉक्टर मैडम कि हाँ हमको विद्यालय को अथी विद्यालय करें स्वास्थ्य उपकेंद्र को उसको बनाया जाए नया।
हम्म। हम्म।
अब देखिए सर कब उसका इशू होता है।
अच्छा, ये स्थिति बनी हुई है। आप लगातार आवाज़ उठा रहे हैं।
आवाज़ उठा रहे हैं सर, हाँ डॉक्टर साहब से बराबर मिलते हैं, कोई सुनने को तैयार नहीं है सर।
हम्म। फिर भी कोई कुछ सुनने को तैयार नहीं।
एक साल हो गया उसका एप्लीकेशन दिए हुए हैं स्वास्थ्य विभाग में, अभी तक न उसका जगह ज़मीन सब है, उपलब्ध है सर, लेकिन नहीं हो पा रहा है सर।
हम्म। हम्म। मनरेगा को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
मनरेगा है सर, चल रहा है, जो भी है, कच्चा वर्क भी है, कच्चा वर्क हम लोग भी किए चालीस पचास लाख का, पक्का वर्क भी है, पचास लाख रुपया का काम अभी तत्काल चल रहा है।
हम्म। अच्छा, अभी panchayat में मुख्य समस्या क्या निकल के सामने आ रही है? एक तो स्वास्थ्य केंद्र का आपने बताया, और क्या समस्या?
समस्या है सर बिहार सरकार panchayat सरकार भवन का, उसमें आंगनबाड़ी केंद्र का, अब उस सब के ज़मीन तो उपलब्ध है सर, अभी उतना सुचारू ढंग से पैसा नहीं मिल रहा है कि हम इस सब लोग को बना पाएँ।
हम्म। हम्म।
बिहार सरकार panchayat सरकार भवन के लिए जगह उपलब्ध हुआ है, हालांकि फ़िलहाल में अभी तक माने कि उसका चयन किया गया है।
हम्म।
अब देखिए कब तक वो शुरू हो।
हम्म।
अभी तो हम लोग को ख्वाहिश है कि अपना रीजन में हम उसको सुचारू ढंग से चालू करवा दें तो हम लोग को कोई उपलब्धियाँ मिले, लेकिन अब देखिए सरकार की बात है कब वो चालू होता है।
पंचायती राज को लेकर सरकार को क्या कहना चाहेंगे?
पंचायती राज को लेकर के सरकार के तब एक हम अकेले का कहें सर, पूरा बिहार के panchayat के मुखिया से पूछा जाए, panchayat प्रतिनिधि से पूछा जाए कि हाँ क्या इसकी में बिहार सरकार हम लोग को योगदान दिया।
जी। हम्म।
अब तो विशेष नहीं कर सकते हैं सर। एक साल हो गया, मार्च 2023 से लेकर के दिसंबर 2023 हो गया सर, एक रुपया कभी तक न नहीं हो पाया है, ना सिस्टम हो पाया है न पंद्रह हो पाया है।
हम्म। अच्छा,
दिया है पाँच लाख रुपया दिया पंद्रहवीं का, तक का उससे होगा, विकास नहीं हो पा रहा है सर।
panchayat में विकास नहीं हो पा रहा है, तो क्या कहते हैं लोग विकास नहीं हो पाता है तो?
विकास नहीं हो पाता है तो हम लोग अब का के गांव जवार में पहुंचते हैं, जिला जवार में पहुंचते हैं, अपने गांव गांव में पहुंचते हैं, जनता लोग हम लोग के पेरता है, नहीं मिल रहा है, नहीं नली घर में, तो भैया मेरे का कहें हम हम किस परिस्थिति में बनाएं। अगर एडवांस काम करते हैं, सरकार के नीति है किस तरह से योजना लागू करेंगे, हम उसमें बीच में हम क्या करेंगे फिर एडवांस काम करने के बाद।
चलिए, धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ सत्येंद्र रजक जी, मुखिया जी के कार्यवाहक हैं। ये सारी बात बताई इन्होंने panchayat के विषय में क्या कुछ उन्होंने विकास का कार्य किया है और आगे क्या करेंगे, लेकिन कुछ मांगे रखे हैं सरकार से और लगातार आवाज़ उठा रहे हैं ये panchayat के विषय में। बहुत तरह की समस्याएं उन्होंने गिनाई है panchayat को लेकर। पहले तो सबसे बड़ी समस्या उन्होंने गिनाई कि ये हमारे panchayat में फंड की कमी है, फंड की वजह से जो है panchayat का विकास रुका हुआ है। दूसरी समस्या उन्होंने बताई वो है स्वास्थ्य केंद्र की समस्या, और तीसरी समस्या बताई है आवास योजना की समस्या। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जितने लोगों को लाभ मिलना चाहिए था उतने लोगों को लाभ नहीं मिल पाया। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि वंचित रह गए प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ लेने से। अब देखते हैं आगे क्या होता है, panchayat का विकास कब तक अच्छे तरीके से हो पाता है। हम फिर मिलेंगे आपसे एक और panchayat को लेके, एक और panchayat की बात करने के लिए, एक और panchayat के मुखिया जी के साथ। देखते रहिए हमारे साथ bihar news network. मैं आपके साथ निशांत कुमार, पटना।